ठीक है, वो हम स्टार्ट करेंगे इंडक्शन मोटर का टॉपिक, राइट। सिलेबस आप लोगों के पास हो गए सबके पास? तो इसमें 306 का जो आपका सिलेबस है उसमें सबसे पहला जो टॉपिक है वो Three Phase इंडक्शन मोटर ही है, है ना।
Yes sir.
और उसमें सबसे पहले production of rotating magnetic field by two phase and three phase supply. Actually वो करवाना टू फेज का था, लेकिन टू फेज वाला पीडीएफ पता नहीं कहाँ चले गया, उड़ गया क्या। तो मैं आपको करवाऊंगा Three Phase इंडक्शन मोटर में जब Three Phase एसी सप्लाई देते हैं हम, तो उसमें Rotating Magnetic Field किस प्रकार से उत्पन्न होता है, घूर्णमान चुंबकीय क्षेत्र किस प्रकार से उत्पन्न होता है, ये मैं आपको बताऊंगा। क्या दो स्क्रीन दिख रही है क्या आपको? अच्छा बस अब ठीक है, सब सुनाई दे रहा है, दिख रहा है ढंग से क्लियर?
Yes sir.
Okay. तो देखिए अपने पार्टिसिपेंट्स हैं हेमंत, मनभावन, मनदीप, नितिन, राधेश्याम जाट, रविकांत, शीशराम, विकास एंड योगेश। देखिए थोड़ा सा मैथमेटिकल है ये, तो इससे थोड़ा सा स्टार्ट करने से पहले Three Phase का कॉन्सेप्ट मैं आपको बता देता हूं कि Three Phase सप्लाई आपने पढ़ी होगी सेकेंड ईयर के अंदर, है ना। तो Three Phase जो सप्लाई होती है उसमें तीन फेज होते हैं, आर, वाई और बी। तीनों फेज आपस में 120 डिग्री के ऊपर, जैसे 120 डिग्री बता रखे हैं, तीन बता रहे 120 डिग्री, 120 डिग्री, 120 डिग्री, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कि जब Three Phase इंडक्शन मोटर को Three Phase एसी सप्लाई दी जाती है तो एक घूर्णमान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। मींस वो जो फ्लक्स होएगा, चुंबकीय क्षेत्र में जो फ्लक्स होएगा वो कंटिन्यूअसली घूमेगा आपके Three Phase जब देंगे हम। तो <coughs> हमको ये मैथमेटिकली देखना है कि किस प्रकार से ये Three Phase सप्लाई देने पर फ्लक्स जो उत्पन्न हो रहा है, हर फेज का अलग-अलग फ्लक्स उत्पन्न होगा। आर फेज का आर फेज में फ्लक्स उत्पन्न होगा, वाई का वाई में होगा और बी का बी में होगा। ये तीनों फेज का जो फ्लक्स है वो किस प्रकार से घूर्णमान होता है ये हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपको Three Phase की आपको इक्वेशन ध्यान रखनी पड़ेगी। Three Phase की इक्वेशन क्या होगी? Phi R equal to phi M sine omega T. ये Three Phase की पहले आर फेज की इक्वेशन है। ये हमारा रेफरेंस अक्ष संदर्भ अक्ष है। इसके 120 डिग्री पीछे वाई है, दिख रहा है वाई? मैं पेन ले लेता हूं, पेन कहां से आता है, पेन कहां से आता है, यहीं से तो आता था।
पेन कहाँ से आता था इसमें? टूल्स, पेन कहाँ से आता था? टूल्स चलो कोई नहीं, मैं देख लेता हूँ। तो अब और आर फ़ेज़ को हमने रेफरेंस लिया है तो इसका इक्वेशन आएगी phi R equal to phi M sine omega T. Y phase 120 degree पीछे है ये, तो इसकी इक्वेशन है phi Y equal to phi M sine omega T minus one twenty. और बी फ़ेज़ इससे 240 डिग्री पीछे है ये देखिए। जब क्लॉकवाइज चलेंगे तो वेक्टर्स लैगिंग कहलाएँगे, पीछे कहलाएँगे, एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो लीडिंग वेक्टर्स कहलाएँगे। फाइव बी का हो जाएगा, यहाँ से एंगल देंगे तो माइनस दो सौ चालीस हो जाएगा, तो phi B equal to phi M sine omega T minus दो सौ चालीस। जहाँ पे फाइव एम क्या है, फाइव एम किसी भी एक फ़ेज़ में फ्लक्स का अधिकतम मान है, यहाँ से आएगा फाइव एम किसी भी एक फ़ेज़ में फ्लक्स का अधिकतम मान है, ठीक है। अब देखिए ये इक्वेशन जो हम लेंगे ना वो डिफरेंट डिफरेंट ओमेगा टी के मान पे लेंगे। ओमेगा टी इक्वल टू आप वन भी ले सकते हो, टू भी ले सकते हो, थ्री भी ले सकते हो, लेकिन हम इस प्रकार से लेंगे ओमेगा टी कि हमारी मैथमेटिकल कैलकुलेशन आसान रहे। तो case number one, case number one क्या कह रहा है ये कि omega T equal to zero पे हम कंडीशन लेंगे कि omega T equal to zero पर क्या होगा, ठीक है। Omega T equal to zero पर क्या होगा, यहाँ हम omega T equal to zero करेंगे तो phi R equal to phi M sine zero, या ओमेगा टी जीरो किया तो इसकी जो वैल्यू आएगी साइन जीरो जीरो होता है तो फाई आर का मान हो जाएगा zero. Phi Y equal to होगा phi M sine omega T की वैल्यू जीरो की तो हो जाएगा sine minus one twenty, sine minus one twenty की वैल्यू होगी minus root three by two, phi M तो रहेगा ही रहेगा, तो minus root three by two phi M. और फाइव बी इक्वल टू यहाँ साइन ओमेगा टी बराबर जीरो करेंगे तो ये हो जाएगा phi M sine minus two forty, sine minus two forty की वैल्यू होगी plus root three by two. इसका मतलब omega T equal to zero पर फाइव आर प्लस का मान जीरो होगा, फाइव वाई का मान minus root three by two phi M होगा और फाइव बी का मान plus root three by two phi M होगा। इन तीनों को मैं वापस वेक्टर बनाता हूं इस तरह से। ये देखिए ये फाइव आर बराबर जीरो कर दिया मैंने, क्या मान जीरो था इसका, फाइव वाई बराबर कर दिया मैंने minus root three by two phi M, ये वैल्यू आई थी, और फाइव बी बराबर कर दिया मैंने plus root three by two phi M. ठीक है, कोई आया है क्या? नहीं आया, ओके।
अब देखिए ये तो जीरो हो गया फाइव are, तो ये phi y equal to minus root three by two phi m हुआ है और ये plus root three by two phi m हुआ है, ठीक है। अब मुझे इन दोनों को जोड़ना है। वेक्टर आपने फर्स्ट ईयर मेथड से पढ़ा होगा कि वेक्टर्स किस प्रकार से जुड़ते हैं, ठीक है। तो मैंने जोड़ दिया इन दोनों वेक्टर्स को, किस किस को, इसको और इसको। कैसे जुड़ेगा, देखिए माइनस में है, ये माइनस में है ना, तो इसको हम अपोजिट साइड में ले जाता हूँ तो प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो गया वेक्टर यहाँ पर, ओके। साइन शेयर पेन कहाँ से आता था यार इसमें, टेक्स्ट कर्सर, ये हो गया plus root three by two phi m, ये plus root three by two phi m. देखिए ये एंगल कितना था पूरा, this angle is 120 degree, ठीक है। ये एंगल पूरा 180 डिग्री होगा यहाँ पे, ठीक है। ये एंगल 120 डिग्री, इस पूरी लाइन को ले जाएँगे, ये एंगल पूरा 180, तो ये हो जाएगा 60 degree. This angle is 60 degree, किस किस बीच में, इसके और इसके बीच में एंगल आपके हो गया 60 डिग्री, और ये एंगल हो जाएगा आपके 30 डिग्री। तो इसका और इसका हमने समानांतर चतुर्भुज के अंदर मैंने क्या कर दिया, इसका वेक्टर एडिशन कर दिया, ठीक है। ये समानांतर चतुर्भुज बन गया ये, और फाई आर क्या हो गया आपके परिणामी फ्लक्स हो गया, ठीक है। तो आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा मैकेनिक्स के अंदर समांतर चतुर्भुज का नियम क्या होता है। समांतर चतुर्भुज का नियम क्या होता है, R equal to P square plus Q square plus two P Q cos alpha. ये समानांतर चतुर्भुज का नियम होता है। यहाँ P एक भुजा है, Q दूसरी भुजा है और अल्फा P और Q के बीच का कोण है। तो R जो परिणाम आएगा ना अपना, वो आएगा P square plus Q square plus two P Q cos alpha, ये आएगा, ठीक है। तो अब इसमें देखिए P भी हमारे क्या है, root three by two phi m है, Q भी root three by two phi m है, और अल्फा कितना है, 30 degree. Alpha is our 30 degree alpha, sorry 60 degree है हमारा अल्फा। इसको मैंने हल कर दिया, देखे थोड़ा सा। यदि P बराबर Q है, यदि P बराबर Q है तब R बराबर P square, यहाँ पे P square plus P square plus two P square cos alpha, ये और ये पूरा अंडर रूट है। ये पेन कहाँ से आएगा यार, पेन एक बार देख लूं अगर मिल जाए तो। मिल जाता है पेन हर बार, तो कहाँ चले गया।
ये आता था पेन, कहाँ चले गया? चलो कोई नहीं। तो इसमें से देखिए P square plus P square plus two P square cos alpha हो गया, ये टू पी स्क्वायर हो गया। इस टू पी स्क्वायर, इस टू पी स्क्वायर में से टू पी स्क्वायर कॉमन ले लिया मैंने बाहर, तो बाहर क्या आएगा, अंडर रूट टू पी आएगा, ये अंडर रूट टू पी आ गया बाहर, ठीक है। और ब्रैकेट में क्या बच जाएगा, यहाँ तो वन बच जाएगा, वन प्लस कॉस अल्फा। अब कॉस अल्फा को मैंने तोड़ दिया, कॉस अल्फा को मैंने तोड़ दिया, two cos square alpha by two minus one इसको, तो two cos square alpha by two minus one, ये अंडर रूट तो पूरे के बाहर रही, ये माइनस वन से माइनस वन कट गया, तो ये बच गया अंदर two cos square alpha by two. इसका मैंने स्क्वायर रूट ले लिया, स्क्वायर रूट ले लिया तो टू का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, under root two, under root two into under root two, two हो जाएगा, ये पी पी है ही, और cos square alpha by two का अंडर रूट हो जाएगा कॉस अल्फा बाई टू। तो जब पी बराबर क्या होगा, root three by two phi m, alpha बराबर सिक्सटी डिग्री, तो अल्फा बाई टू बराबर होगा थर्टी डिग्री। तो फाइनली जो परिणामी फ्लक्स आया ना, वो परिणामी फ्लक्स आपका ये आ गया, ये आपके परिणामी फ्लक्स आ गया। आर बराबर <coughs> टू इंटू इसका मान रखा root three by two phi m ये, और cos alpha by two, cos alpha by two alpha की वैल्यू सिक्सटी डिग्री, तो ये कॉस थर्टी हो जाएगा, कॉस थर्टी हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। तो इस पूरे को सोल्व हमने कर लिया, तो परिणामी फ्लक्स का मान आएगा three by two phi m. तो फाई आर, फाई आर क्या है, रिजल्टेंट फ्लक्स, परिणामी फ्लक्स का फर्स्ट केस में मान कितना है, three by two phi m. मान तो three by two phi m है, उसकी पोजीशन क्या आई, पोजीशन आएगी आप, ये सीधी लाइन आएगी basically, this is your phi R. कब, जब omega T equal to zero है। अब अपने को ये देखना है कि omega T equal to one पे क्या होगा, टू पे क्या होगा, थ्री पे क्या होगा। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि अपन वन टू थ्री की नहीं रखेंगे, ओमेगा टी का मान साठ साठ के इंटरवल में रखेंगे। उसका एडवांटेज क्या होगा कि साठ साठ के इंटरवल से एक, ये तीन है ना फेज, तीन फेज है, उनसे एक का मान जीरो हो जाएगा, तो केवल दो ही बचेंगे अपने पास। जब दो बचेंगे तो दो को अपने को समानांतर चतुर्भुज नियम से अपन जोड़ लेंगे, ऐड कर लेंगे आसानी से। अब मैंने ले लिया ओमेगा टी बराबर साठ डी, ठीक है। तो फाई आर बराबर phi m sine sixty, sine sixty मान root three by two phi m, phi y बराबर phi m sine minus sixty, यहाँ रखेंगे वैल्यू सारी यहाँ पर, या माइनस सिक्सटी, सिक्सटी का तो माइनस सिक्सटी हो गया, ये माइनस सिक्सटी हो गया, इसकी value minus root three by two phi m, और यहाँ सिक्सटी रखेंगे तो ये हो जाएगा sine one eighty, sine one eighty की वैल्यू तो जीरो, तो ये वैल्यू हो जाएगी जीरो। तो दो ही बचे फाई आर और फाई वाई। ये देखिए वापस हमारा शुरू लगाएँगे कि फाई आर बराबर root three by two phi m, फाइव बी ज़ीरो हो गया और फाइव वाई बराबर minus root three by two phi M phi M इसको मैंने यहाँ पॉजिटिव बना दिया तो ये हो गया plus root three by two phi M, ये भी फाइव आर बराबर plus root three by two phi M और ये एंगल सिक्सटी डिग्री रहेगा। तो इसका और इसका समानांतर चतुर्थ के नियम से भी हम लगाएँगे तो ये परिणामी फ्लक्स ही आएगा फाइव आर. ये केस नंबर टू लिखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ क्या लिखा हुआ है, केस नंबर टू लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। ये परिणामी फ्लक्स आया। देखिए परिणामी फ्लक्स का मान तो ये भी root three by two phi M है, ये भी root three by two phi M है, कोण सिक्सटी डिग्री है, तो मान तो हमेशा three by two phi M ही आएगा, ये ध्यान रखना है आपको। तो परिणामी फ्लक्स तो फाइव आर बराबर कितना आएगा सेकंड केस में भी three by two phi M, लेकिन स्थिति उसकी बदल गई। ये फाइव आर फर्स्ट केस में देखिए फाइव आर यहाँ था आपका, ठीक है। अब साठ डिग्री बाद क्या हुआ, जो परिणामी फ्लक्स कहाँ गया आपके घूम के साठ डिग्री घूम गया वो यहाँ पे इस तरह से। तो एक डिग्री पे लेंगे तो एक डिग्री घूमेगा, दो पे लेंगे दो घूमेगा, साठ लेंगे साठ में घूम जाएगा वो। इसी प्रकार से मैं लूँगा 120 डिग्री, 120 डिग्री पे इसका परिणामी फ्लक्स 120 डिग्री घूम जाना चाहिए। यहाँ वापस 120 रखेंगे, यहाँ पर साइन 120, यहाँ साइन 120 रखेंगे जीरो, या साइन माइनस एक सौ बीस। साइन एक सौ बीस की value root three by two phi M और माइनस एक सौ बीस की value minus root three by two phi M, ये रखा। Sine omega T equal to एक सौ बीस डिग्री रखा मैंने, तो फाइव आर बराबर फाइव एम साइन एक सौ बीस degree root three by two phi M, phi Y बराबर जीरो और फाइव बी बराबर माइनस साइन एक सौ बीस minus root three by two phi M. वापस फैक्टर बनाया मैंने, फाइव आर बराबर plus root three by two phi M यहाँ से लिया, फाइव वाई का मान जीरो है ये, और फाइव बी का मान minus root three by two phi M, इसको मैंने पॉजिटिव बनाने के लिए इधर ले लिया, इसका और इसका दोनों का परिणामी निकाला तो ये आएगा फाइव आर का मान थर्ड केस में देखिए ये आया है। वापस मान तो कितना आएगा root three by two phi M ही आएगा ये, sorry three by two phi M ही आएगा, लेकिन फाइव आर फर्स्ट केस में यहाँ था, साठ डिग्री बाद यहाँ था, तो एक सौ बीस डिग्री बाद परिणामी फ्लक्स यहाँ आ गया, तो घूम रहा है ये देखिए, ये रोटेट हो रहा है इस डायरेक्शन में ऐसे anti clockwise sorry clockwise घूम रहा है। अब चौथा लास्ट केस लेंगे, साइन ओमेगा टी बराबर 180 डिग्री, यहाँ 180 डिग्री रखेंगे अपन, तो साइन ओमेगा टी साइन एक सौ अस्सी जीरो होता है, यहाँ एक सौ अस्सी रखेंगे तो बचेगा sine plus sixty plus root three by two phi M, और यहाँ रखेंगे साइन एक सौ अस्सी तो minus sixty minus root three by two phi M. ये चौथा case, sine eighty one eighty zero plus sixty plus root three by two phi M minus sixty minus root three by two phi M, ये इसका वेक्टर डायग्राम है। ये जीरो हो गया, ये प्लस का हो गया और ये माइनस का हो गया। इसको वापस में पॉजिटिव बनाया, इधर आया ठीक है, इसका और इसका वेक्टर सम लिया तो ये यहाँ आ गया। तो देखिए फर्स्ट फ़ेज़ में जब ओमेगा टी बराबर ज़ीरो था तो रिजल्टेंट परिणामी फ्लक्स यहाँ आ रहा था। सेकंड केस में जब रिज़ल्ट ओमेगा टी बराबर सिक्सटी डिग्री था तो सिक्सटी डिग्री घूम गया परिणामी फ्लक्स। थर्ड केस में जब ये 120 था तो 120 घूम गया, ये देखिए। और फोर्थ केस में जब ये 180 था तो 180 घूम गया। परिणामी फ्लक्स का मान सभी केस में three by two phi M ही है, लेकिन इसकी स्थिति लगातार बदलती जा रही है। ज़ीरो डिग्री के ऊपर जब यहाँ था, एक डिग्री पे यहाँ, दो, तीन, चार, पाँच, साठ में यहाँ हो जाएगा, इकसठ, बासठ, तिरसठ, एक सौ बीस पे यहाँ हो जाएगा और एक सौ अस्सी पे यहाँ हो जाएगा। तो ये जो परिणामी फ्लक्स है ये कंटिन्यूसली घूमता रहेगा आपके, है ना। इसके घूमने की जो गति होती है, किस स्पीड से घूमता है, वो होता है N S equal to one twenty F upon P. इस गति से आपका चुंबकीय फ्लक्स घूमेगा, जहाँ एन एस को हम बोलते हैं तुल्यकालिक गति, synchronous speed, F supply frequency आपने कितनी देखी है Three Phase पे, और पी ध्रुवों की संख्या क्या है। तो इस गति से आपका परिणामी फ्लक्स कंटिन्यूअसली रोटेट करेगा, तो परिणामी फ्लक्स का मान तो स्थिर रहेगा three by two phi M, जहाँ फाई एम एक फ़ेज़ में फ्लक्स का अधिकतम मान है। तो फ्लक्स कंटिन्यूअसली रोटेट करेगा, उसका परिणाम होगा three by two phi M या वन पॉइंट फाइव फाइव एम कह दीजिए, जहाँ फाइव एम किसी भी एक फ़ेज़ में फ्लक्स का अधिकतम मान है, और उसकी जो गति होएगी वो N S equal to one twenty F upon P से दे सकते हैं अपन, यहाँ पे एफ फ्रीक्वेंसी है जो Three Phase को अपन फ्रीक्वेंसी दे रहे हैं वो है, और और पी नंबर ऑफ पोल्स, ठीक है। समझ में आ गया भैया? कुछ पूछना है क्या? कुछ पूछना है क्या? मनभावन, मनदीप, विकास, हाँ बोलिए। इसको मैं ऐसा करता हूँ, मैं ऐसा करूँगा, ये पीडीएफ भी अभी ग्रुप में डाल देता हूँ। ये पीडीएफ है ना जो जिसे मैं पढ़ा रहा हूँ, हेलो, इसको ग्रुप में डाल देता हूँ, और ये जो वीडियो है इसको भी ग्रुप में डाल देता हूँ मैं,
डाल देना। यस सर.
ठीक है। तो फिर आप ढंग से इसको देख लीजिए और अपने नोट्स बना लीजिए, खुद ही पीडीएफ से अपने कॉपी में नोट्स बना लीजिए अपना,
ओके सर.
ठीक है ना। तो आप फिर उसको ढंग से पढ़ लीजिए, फिर अगली क्लास के अंदर अगर आपको कोई दिक्कत आएगी किसी भी चीज़ के अंदर तो अपन डिस्कस कर लेंगे, ठीक है ना।
Yes sir.
हाँ तो बंद बंद करूँ फिर आज की क्लास तो मैं, ठीक है ना।
Okay.
Okay sir.
Okay okay okay.